यूटूब एप पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ धहमशाला की बात करेंगे धहमशाला में बारिश नहीं बलकि तेज आंधी और तुफान ने लोगों के मुसिबत को और जादा बढ़ा दिया है तडकों पर पानी ही पानी जमा हो गया है और वही दूसरी तरफ बारिश की वज़े से तापमान में गिरावट आई है तेज बारिश और तुफान से आम लोगों को काफी परिशानियों का साबना करना पड़ रहा है तो तेज बारिश से जहां लोगों को एक तरफ गर्मी से रात मिली है तापमान में गिरावट आई है वहीं दूसरी तरफ धूल भरी आंधी चलने से लोगों की मुश्किल है काफी जादा बढ़ रही है और आंधी और तुफान से लोगों को काफी जादा दिक्कत हो रही है आम जिनता का जीना मुश्किल हो गया है और तापमान में गिरावट जो एकदम से आई है उसी की वज़ह से एकदम से जो मौसम में बदलाग हुआ है अचानक से मौसम ने जो करवट ली है उसकी वज़ह से आंधी और तुफान जैसी दिक्कते ये हो रही है साथी आपको बता दे कहीं न कहीं गर्मी से भी लोगों को राहत जरूर मिल गई है लेकिन दूसरी तरफ आंधी और तुफान की वज़ह से लोगों का जीना और जादा मुश्किल हो गया है साथ से संबंदित दिक्कते जो है वो लोगों को आ रही है आंधी और तुफान से लोगों को दिक्कते हो रही है ठाल जादा से लोगों का रही है